हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं कोसोवो एंड सर्बिया डील के बारे में। इस प्लेस कहाँ पर है, इसका क्या Background था, कैसे ये डील हुई, तो आइए जानते हैं कि ये इनके बीच में क्या समझौता हुआ है। Serbia and Kosovo have signed a US brokered agreement in Washington to normalise economic relationship between these two countries. इनके बीच में एक बहुत बड़े लॉन्ग डिस्प्यूट्स रहे हैं और उसके बाद अब इनमें डील हो गई है और इन्होंने अब एक दूसरे को देश की मान्यता दे दी है। तो अगर आप देखेंगे यूनाइटेड नेशंस में अभी तक 193 कंट्रीज हैं। होपफुली वेरी सून द 194th होने के चांसेस हैं। उस कंट्री का नाम है, जो लेटेस्ट यंगेस्ट कंट्री होगा, उस कंट्री का नाम है कोसोवो। कोसोवो हो या सर्बिया हो, अगर आपको हिस्ट्री में लेके चलता हूं तो आप जानेंगे एक कंट्री हुआ करता था युगोस्लाविया, जो 1992 के बाद जब सोवियत रूस और रशिया या कह सकते हैं यूएसएसआर जब उसका विघटन हुआ, उसका डिसइंटीग्रेशन हुआ, तो सोवियत रशिया जब 15 कंट्रीज़ में डिवाइड हो गया और वो जो अपने बाकी के आसपास के कंट्रीज़ थे कम्युनिस्ट कंट्री, उन पर कंट्रोल नहीं रख पाया। तो ऐसा ही एक कम्युनिस्ट कंट्री युगोस्लाविया 1992 के बाद भी बहुत सारे कंट्रीज़ में डिवाइड हो गया। आपने देखा होगा इटली के पास में एक एड्रियाटिक सी है, उसके आसपास के बॉर्डर में जो कंट्री है युगोस्लाविया वो डिवाइड हो गया। Countries like Serbia, Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina और उसके बाद आप देख सकते हैं मॉन्टेनेग्रो एंड then अब कोसोवो की बारी है। तो एक ही कंट्री पाँच छः टुकड़ों में कभी टूटा है ऑन एथनिक ग्राउंड्स, तो युगोस्लाविया एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। इसके अगर थोड़ा और Background में जाते हैं तो वर्ल्ड वॉर वन की शुरुआत ही इसी एरिया से हुई थी। यहाँ का जो युगोस्लाविया का ही एक पार्ट था बोस्निया हर्जेगोविना, उसकी जो कैपिटल थी सराजेवो। सराजेवो के बारे में आपने नाम सुना होगा कि जो वहाँ पर ऑस्ट्रिया हंगरी के एक राजकुमार की हत्या की गई थी और वर्ल्ड वॉर वन की ओरिजिन्स भी यहीं से पाए गए थे। और इन लोगों में अपनी एथनिसिटी के बेस पर ही इन सारी कंट्रियों की बेसिकली फॉर्मेशन हुई है। आइए अब जानते हैं कि इस कोसोवो और सर्बिया की डील की की Highlights क्या हैं। The deal was signed between Serbia's President Aleksandar Vučić and Kosovo's Prime Minister Avdullah Hoti, who hailed the agreement as a significant step forward. ये जो एग्रीमेंट हुआ है, it deals with economic, energy, political issues, जो भी सारे इन सर्बिया और कोसोवो के बीच में हैं, उनके बारे में इसमें डिटेल में चर्चा की गई है। They also agreed to work with US on sharing the, सबसे बड़ा जो उनके बीच में मुद्दा है, sharing the disputed Gazivode Ujmani lake, जहाँ का पानी पर दोनों कंट्री डिपेंडेंट हैं for their reliable water and energy supply, उसके बारे में भी शेयरिंग का एक एग्रीमेंट हुआ है। This deal also includes rail and transit agreements जो सर्बिया और कोसोवो के बीच में आपस में होंगे।
A agreement was signed to operationalize the first flight between Pristina. Pristina is a capital of Kosovo and Belgrade. Belgrade is a capital of Serbia. तो इनके बीच में अब 21 इयर्स तक एक अपना जो सारा का सारा फ्लाइट का मूवमेंट है उसका भी एक ऑपरेशनलाइजेशन हो गया है। And USA also signed two separate documents with Kosovo and Serbia to ensure कि जो अमेरिका का इन्वेस्टमेंट है वो वहाँ पर आएगा और उनको काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकली हेल्प करेगा। Under this deal, Serbia pledged to stop its campaign to get countries to derecognize Kosovo for 1 year, while Kosovo also promised to stop applying for membership of international organization for 1 year. Both Kosovo and Serbia agreed to work more on issues of missing persons, refugees and internally displaced person from the 1990s Kosovo war. आइए अब जानते हैं कि हार्ट ऑफ डिस्प्यूट था क्या इन दोनों दुश्मनों के बीच में। इस बेसिकली रीजन ये था कि सर्बिया ने रिफ्यूज कर दिया था कोसोवो को इंडिपेंडेंस देने को। 2008 से 2008 से कोसोवो अपने आप को इंडिपेंडेंट कंट्री डिक्लेयर कर दिया था, बट सर्बिया ने उसे मना कर दिया था। Most western nations including USA ने कोसोवो को रिकॉग्नाइज कर लिया था, लेकिन रशिया और चाइना ने अभी तक कोसोवो को एक इंडिपेंडेंट कंट्री नहीं घोषित किया है और उसको वीटो लगाया हुआ है यूनाइटेड नेशन में, उसको वो वहाँ पर कंट्री बनने नहीं दे रहे हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि जो दोनों कंट्री हैं उनके बीच में लड़ाई एक और मुद्दे पर हुई है, वो बेसिकली है वाटर के डिस्ट्रीब्यूशन बिट ऑफ जो Lake Gazivode है उसके बारे में। तो reservoir continues to be a source of diplomatic dispute between Serbia and Kosovo. It is a man-made lake created by a dam on Iber River, which is basically करीब करीब 10 किलोमीटर लंबी है टेरिटरी में कोसोवो के अंदर और अराउंड 2.7 किलोमीटर स्क्वायर एरिया है सर्बिया के अंदर। दोनों के कंट्रोल के भी लिए सर्बिया और कोसोवो में लड़ाई रहती है। सर्बिया हैज थ्रेटन कि जो पानी सप्लाई जाता है 18 लाख पॉपुलेशन को कोसोवो को, जो उनको हम वो चाहते हैं कि पानी ना मिले, ये ऐसी लड़ाई उनके पास में थी। साथ ही में एक और डेवलपमेंट हुआ है कि इसराइल की कोसोवो से डील हो गई है। The deal also included the plans for Israel and Kosovo to establish diplomatic relation. Kosovo, जो एक predominantly Muslim country है, has never before recognized Israel, nor has Israel recognized Kosovo. But besides that, Serbia has also decided now to move its embassy from Tel Aviv to Jerusalem. पूरी दुनिया में अरब लीग में एक क्रिटिसिज्म हो रहा है कि सारी दुनिया अभी भी जेरूसलम को इसराइल की ऑफिशियल कैपिटल नहीं मानते हैं, बट सर्बिया और कोसोवो ने उनको डिक्लेयर कर दिया है ऑफिशियल कैपिटल। दोनों ने अपनी एम्बेसी भी अब जेरूसलम में ओपन करने का अनाउंस किया है। पैलेस्टीन जो है उसका उसने डिनाउंस किया है गवर्नमेंट ऑफ सर्बिया को और कोसोवो को to open embassy in city of Jerusalem. Turkey also expressed concern about the decision of Serbia to relocate its embassy in Israel, uh, basically to Jerusalem, describing it as a clear violation of international law. Turkey also urged Kosovo to not have its embassy in Israel located in Jerusalem.
ये आप देख सकते हैं, ये डिस्प्यूट दुनिया भर में होते रहेंगे। आइए थोड़ा और Background जानते हैं कि कोसोवो और सर्बिया के बीच में लड़ाई हुई है, वो कहाँ से शुरू हुई। तो आप जान सकते हैं कि Kosovo has been in the heart of Serbian empire, जो युगोस्लाविया बाद में जाना गया, उसके हार्ट में था। लेकिन ये एरिया ऑटोमन एम्पायर जो टर्की का था, उसने 1398 में इस पर कब्जा कर लिया था और तब से 500 साल तक वहाँ पर ऑटोमन एम्पायर का कब्जा रहा। 1912 में सर्बिया ने कोसोवो का कंट्रोल ले लिया और 1946 तक आते आते कोसोवो, जो कि एक मुस्लिम प्रोमिनेंट कंट्री था, उसको युगोस्लाविया या सर्बिया एम्पायर में मर्ज कर दिया गया। 1960 में कोसोवो ने अपनी ऑटोनॉमी की डिमांड की, बिकॉज वो एक मेजॉरिटी मुस्लिम प्रोविंस था in a majority Christian federation. Yugoslav जो फेडरेशन थी उसने 1980 में कहा कि कोसोवो को हम एक डी फैक्टो एक ऑटोनॉमी दे सकते हैं सेल्फ गवर्नमेंट की, बट उसे सेपरेट कंट्री नहीं बोलेंगे। बट 1998 में आते आते कोसोवो का जो कॉन्फ्लिक्ट था एक डेडली वॉर में कन्वर्ट हो गया बिटवीन सर्बियन एंड अल्बेनियंस, और उसमें हजारों लोग मारे गए। नेटो ने इसमें इंटरवीन किया और युगोस्लाविया के खिलाफ फाइट की, और उसके बाद एक 1999 में एक कुमानोवो एग्रीमेंट भी इनके बीच में हुआ था। 2008 में आते आते कोसोवो ने सर्बिया से अपने आप को आज़ाद डिक्लेयर कर दिया, इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी, in a move that was summarily rejected by Serbian government. और इसी के साथ साथ दुनिया में एक देखा जाता है कि कोसोवो एक बहुत बड़ा एक कॉन्फ्लिक्ट जोन बन गया था। हालांकि अब 2020 में कोसोवो एक कंट्री बन गया है, बट अभी भी इंडिया की अगर हम पोजीशन की बात करते हैं तो इंडिया ने so far has not recognised Kosovo as an independent nation despite it having declared its independence in 2008। तो कोसोवो को इंडिया रिकॉग्नाइज क्यों नहीं करता है? उसका मेन कारण रशिया है। India believes in a long and tightly held principle that sovereignty and respecting the territorial integrity of a country is of paramount importance. So इसी के साथ आप देख सकते हैं वेयर इन इटली के आसपास का जो एरिया है, ये सर्बिया का वाला एरिया है, यहाँ पर एक पीस हो गई है। बट काफ़ी सारे नए डेवलपमेंट यूरोप में हो रहे हैं, काफ़ी सारे नए डेवलपमेंट कोविड के बाद के एनवायरनमेंट में हो रहे हैं, जहाँ पर ब्रिटेन अभी भी यूरोप से बातें नहीं कर रहा है। बेसिकली ब्रेग्जिट टॉक्स फेल हो गई हैं कई सारी जगह पर। फ्रांस जैसे इलाके में बहुत सारे एथनिसिटी के कुछ फाइट्स होना शुरू हो गई हैं। तो इन सारे डेवलपमेंट को हम डेफिनेटली ट्रैक करते रहेंगे। For that stay tuned, keep watching Made Easy YouTube Prime.